जय हिंद साथियों, एक बार फिर प्रस्तुत हुए हैं आप सभी के समक्ष डीएलएड तृतीय सेमेस्टर के अंतर्गत शैक्षिक मूल्यांकन व क्रियात्मक सोच से कुछ महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय प्रश्न लेके। आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। मूल्यांकन के कितने क्षेत्र होते हैं? उत्तर है दो। मूल्यांकन के दो क्षेत्र होते हैं, संस्थागत और व्यक्तिगत। अब देखते हैं साथियों दूसरा प्रश्न, शैक्षिक मापन के कितने क्षेत्र हैं? तो हाँ, उत्तर होगा शैक्षिक मापन के तीन क्षेत्र हैं, संज्ञानात्मक, क्रियात्मक और भावात्मक। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, मापन के कितने स्तर हैं, नाम सहित लिखिए। तो उत्तर होगा मापन के चार स्तर हैं, नामित, क्रमिक, अंतराल, अनुपात। चौथा क्वेश्चन देखते हैं, बुद्ध परीक्षण के जनक हैं। उत्तर होगा विनय साइमन। और कब किया था, किस सन में? 1905 में। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं साथियों। पांचवा क्वेश्चन है, सेमेस्टर पद्धति किस मूल्यांकन के स्वरूप के अंतर्गत आता है? तो सेमेस्टर पद्धति हो गया या सत्र परीक्षा हो गई, ये सब सतत मूल्यांकन के अंतर्गत आता है। छठा क्वेश्चन है, आत्मकथा विधि के कितने चरण हैं? तो आत्म उत्तर होगा आत्मकथा विधि के चार चरण होते हैं। सातवां क्वेश्चन देखते हैं, टीएटी परीक्षण में कार्डों की संख्या होती है। तो उत्तर होगा टीएटी परीक्षण में कार्डों की संख्या तीस होती है। आठवां क्वेश्चन है, प्रायोगिक मूल्यांकन कितने प्रकार के होते हैं? तो उत्तर होगा प्रायोगिक मूल्यांकन दो प्रकार के होते हैं, पहला है आंतरिक और दूसरा है बाह्य। नौवां क्वेश्चन है, अवलोकन विधि है। तो साथियों अवलोकन विधि जो है प्राचीन विधि है। सबसे अंतिम क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, उत्तम परीक्षण की कसौटियाँ हैं। तो उत्तम परीक्षण की दो कसौटियाँ हैं। साथियों आज के लिए बस इतना ही। स्वस्थ रहें, मस्त।